नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Knowledge House में। दोस्तों, इंसान किसी चीज को देखने के लिए और समझने के लिए अपनी आंखों का प्रयोग करता है, लेकिन कुत्ते हर चीज को सूंघकर उसके बारे में जानकारी हासिल करते हैं। अक्सर कुत्ते के मालिक का ये सवाल होता है कि हमारा कुत्ता हर चीज सूंघने क्यों लग जाता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि जिस तरह हम अपने आसपास के माहौल को समझने के लिए अपनी आंखों का प्रयोग करते हैं, वैसे ही कुत्ते अपनी नाक का उपयोग करते हैं। दोस्तों, कुत्ता एक ऐसा जानवर है जिसकी दृष्टि काफी कमजोर होती है, किंतु आप जानते ही होंगे कि उसकी सूंघने की शक्ति बहुत ही तेज होती है। कुत्ते को यदि एक बार कोई चीज सूंघने को दे दी जाए तो उस गंध को वो आसानी से पहचान लेता है। लेकिन यदि आपके घर में पालतू कुत्ता है तो उसके सूंघने की ये शक्ति आपको शर्मिंदा भी करवा सकती है। <laughs> जी हाँ दोस्तों, कुत्ते की आदत होती है कि अपने आसपास सभी चीजों को सूंघने की। आपको ये जानकर और भी ज्यादा हैरानी होगी कि कई बार तो कुत्ते लोगों के Private Part सूंघने लगते हैं। ऐसे में यदि आपके घर कोई मेहमान आया हो तो आपके कुत्ते की ये आदत आपके लिए शर्मिंदगी का कारण हो सकती है। लेकिन सवाल ये है कि आखिर कुत्ते ऐसा करते क्यों हैं? तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कुत्ते आखिर सभी चीजों को क्यों सूंघते रहते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारी सारी नए वीडियोस के नोटिफिकेशन समय पर मिलते रहे और आप ऐसी कोई भी इंटरेस्टिंग वीडियो को मिस ना कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, वफादारी और सूंघने की शक्ति की बात हो तो कुत्ते के अलावा हमारे दिमाग में और किसी जानवर का नाम नहीं आता। लेकिन कुत्ते अपने आसपास सभी चीजों और इंसानों को सूंघते रहते हैं। वे ऐसा क्यों करते हैं? इसका जवाब काफी इंटरेस्टिंग है। कुत्तों की नाक मनुष्य की नाक से कहीं ज्यादा ताकतवर होती है। मनुष्य की नाक में केवल 5 से 6 मिलियन गंध रिसेप्टर्स होते हैं। वही बात करें कुत्तों की तो उनके नाक में 100 मिलियन से भी अधिक गंध रिसेप्टर्स होते हैं। यही कारण है कि कुत्ते उस गंध को भी सूंघ पाते हैं जो मनुष्य कभी नहीं सूंघ सकते। उदाहरण के तौर पर आप चॉकलेट चिप कुकीज को सूंघ सकते हैं, लेकिन आपका कुत्ता चॉकलेट चिप्स, आटा, अंडे और अन्य सामग्री को भी सूंघ सकता है। कुत्तों की यही सूंघने की शक्ति उनको चीजों और लोगों के बारे में जानकारी देती है। एक कुत्ता आपको सूंघकर ऐसी ऐसी जानकारियां पता कर सकता है जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। जैसे कुत्ता आपको सूंघकर आपका लिंग, उम्र, आपके मन में चल रहे विचार सबका पता लगा सकता है। यहां तक कि कुत्ता आपको सूंघकर ये भी जान जाता है कि आपने शारीरिक संबंध कब बनाए थे। इसलिए कुत्ते Sex करने से पहले अपने Partner के Private Part को सूंघते हैं और ये जानते हैं कि क्या उनके Partner ने पहले किसी के साथ संबंध बनाए हैं या नहीं। अब कुत्ते ऐसा कैसे कर पाते हैं? इसके पीछे है उनमें पाए जाने वाले हार्मोन्स। कुत्तों के पास एक विशेष गंध अंग भी होता है जिसे वोमेरोनसाल अंग कहा जाता है, जो मुंह के ऊपरी हिस्से और नाक के नीचे स्थित होता है। इस अंग में विशेष रिसेप्टर्स होते हैं जो फेरोमोन का पता लगाने पर ध्यान केंद्रित करते हैं।
आसान शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि कुत्ते आपस में बातचीत करने के लिए फेरोमोन्स नामक हार्मोन का उपयोग करते हैं। इंसान में फेरोमोन हार्मोन उसके पसीने में होता है। इंसानों की तरह ही कुत्ते के दिमाग के अलग अलग हिस्से अलग अलग चीजों के विशेषज्ञ होते हैं। दरअसल कुत्ते के दिमाग का सूंघने वाला हिस्सा हमसे 40 गुना बड़ा होता है। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि कुत्ते के मस्तिष्क का आठवां हिस्सा गंध की व्याख्या करने के लिए समर्पित होता है और यह हिस्सा हमारे मस्तिष्क के उस हिस्से से भी बड़ा है जो दृष्टि की व्याख्या करने के लिए समर्पित है। तो दोस्तों, आपने कुत्ते को गंध के माध्यम से दुनिया का अनुभव करने से रोकना एक इंसान को आंखों पर पट्टी बांधने जैसा है। सूंघने का मौका आपके कुत्ते को महत्वपूर्ण जानकारी और आवश्यक मानसिक उत्तेजना प्रदान करता है। तो अब जब आपको ये पता है कि आपका कुत्ता क्यों सभी चीजों को सूंघता रहता है, तो आपको उसे ऐसा करने से नहीं रोकना चाहिए और आपको अपने कुत्ते की सूंघने की जरूरत की सराहना करना चाहिए। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी आज की ये वीडियो, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और अगली वीडियो में आप किस जानवर के बारे में जानना चाहेंगे हमें जरूर बताइए, क्योंकि हम आपके लिए इसी तरह की नई और रोमांचक वीडियोस लेकर आते रहेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।